हाई वेल्कम नो मैं चनल इस बीड़ी में सॉल्ब करें क्वेशन नुबर 24 और सॉपकीपर आफ़र्स 10% आफ़सेजन दिसकाउंट तो दा कॉस्टमर्स और सॉपकीपर आफ़सेजन दिसकाउंट तो आफ़सेजन दिसकाउंट तो होता है दिखे जब सीजन में कोई समान नहीं बिखता तो जब सीजन खत्म हो जाता है तो बोलते हैं उसको आफ़सेजन जिसेजन ज является जैसे किमारी थंडी में आप स्वेटर खरते हैं ठीक है और गर्मी में आप पतले कपड़े खरते हैं ठीक है तो यदि हम क्या करें कि थंडी में थंडि में जो है जो केवाले पत्ले कपड़े जो होते हैं उनको बोलेंगे कि थंडि what off-season है और गर्मी में गर्मी में जो sweater हो गया है जैसे मालीजये स्वेटर को बोलेंगे कि कि sweater के लिए गर्मी क्या है off-season है तो वही शीज बोल रहा है कि मतलब आपसिजन जब आता है तो क्या होता है जो चीजें होती है वो बिक्ती नहीं है जिसे कि गर्मी में आप स्वेटर खरीदेंगे तो क्या होगा नहीं बिगेगा तो उसको बोलते हैं आपसिजन आपसिजन में क्या करना पड़ता है फिर डिसकाउंट देना पड़ता है तो what is the cost price for the shopkeeper, shopkeeper ने कितने में खरीदा था, a pair of shoes ये बताना है, और उस shoes का mark price दे दिया है, marked at rupees 1120 rupees, तो मतलब यहां पर देखे ध्यान दिजएगा, CP, MP and SP, इनी तीन में relation बस देखना है आपको, तो यहां पर 10% discount दिया रहा है, तो discount हमें सा क्या होता है, यहां पर mark price पे मिलता है, तो mark price पे discount दे दिया गया 10%, ठीक है, फिर भी उसको फायदा हो रहा है, profit हो रहा है 26% का, मतलब profit जब होगा, तो किसमें होगा, हमेशा CP and SP में profit होता है, तो यहां पर इनके बीच में ही दिया हुआ है profit percent, तो profit percent दिया हुआ है 26%, ठीक है, अब यहां में बुलाई कि mark price है, यहां पर 1120 रुपीज, यहां लिख लेंगे, 1120 रुपीज का mark price है, तो बताना क्या है, what is the cost price, cost price क्या होगा, CP क्या होगा, यह बताना है, यहां पर flow chart में आप देख सकते हैं, MP दिया हुआ है, तो SP निकाल सकते हैं, क्यों क्योंकि discount percent दिया हुआ है, जब SP find करने के बाद, profit percent दिया हुआ है, यहां पर 26%, तो SP और profit percent के यूज़ करके आप निकाल लेंगे CP, और यहां आपको CP find करना है, चलिए solve करते हैं, तो पहले यहां पर हम निकाल लेंगे SP, तो SP of the pair of shoes, तो SP क्या होगा selling price, pair of shoes का, तो यह होगा, हम जानते हैं, फ्रमुला क्या होता है, MP, multiplied by, 100 minus discount percent, upon 100, तो MP कितना है, यहां पर, 1120, multiplied by, यहां पर होजाएगा, 100 minus, discount percent कितना है, यहां पर, 10% का discount है, minus 10, upon 100, यहां solve कर लेंगे, तो 1000, यहां पर, 1220 होजाएगा, into, यहां पर होजाएगा, 90 upon 100, यह 0 जो गया, यह 0 अला, यह कैंसल हो गया, तो पुरा कैंसल हो गया है, 9 सी बचा है, 9 सी बढ़ेगा लेजे, 9 टुजा, 18 का 8, 1 करे ओवर 9 बज़ा 9, and 1, 10 का 0, 1 करे ओवर 9 बज़ा 9, and 1, 10, 1008 रुपीज यह आपको निकल गया SP जब SP निकल गया कितना 1008 तो अब निकाल सकते हैं यहापर CP क्योंकि profit percent दे दिया है तो अब निकाल सकते हैं so CP of the pair of shoes क्या formula होता है CP निकालने का यह होता है SP मैं जब मड़िप्लाई करते हैं 100 upon 100 plus gain percent ठीक है gain percent या profit percent जो भी हो SP कितना है यहां पर दे दिया है one हमने find किया है यहां पर 1008 इंटू यह हो जाएगा 100 upon 100 plus 26 तो solve कर लेते हैं यहां हो जाएगा 1008 इंटू 100 अपान यह हो गया 126 ठीक है अब यहां पर cancel out करते हैं तो टू से ले जाते हैं टू फो जाएगा 126 यहां हो जाएगा 2510 यह अब नहीं कट पाएगा इससे तो 3 से कड़ेगा तो यह तो यह तो जाएगा यहां पर भी अब यह 7 से कटना चाहिए 7 वंजा 7 और यह हो जाएगा 7 वंजा 7 कितना बचा 4 बचा 42 हो जाएगा 7 6 यह 42 होता है 16 बचा है और 50 हो गया मत प्लाइग कर लिजिए 16 5 जा 80 होता है और 10 बचा है यहां पर 80 हो गया मतब 800 रुपीज हो गया यहां पर आगे आपका CP हैंस CP of the pair of shoes is equal to 800 रुपीज and this is the final answer तो जितना ज़्यादा हो से करिए लाइक करिए शेर करिए और आपने दुस्क बताइए यदि आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लिजिए क्योंकि ऐसी वीडियो आपको मिलते रहेंगे और यदि आपने already subscribe कर दिया है thank you so much for watching bye